सो हे स्टार्स क्या कर रहे हो सब सो गाइज प्रीवियस वीडियो में हमने जिस जगे पर छोड़ा था में वी हम उसी जगे से कंटिन्यू कर रहे हैं मैं असल मैं इसा क्यों बोल रहा हूं क्योंकि मैं नहीं जानता क्योंकि मैंने उसके आगे कंटिन्यू किया था लेकिन भई वीडियो तो मेरा पूरा बेकार हो गया ओके मुझे नहीं लगता कि मैं इस बार भी जीतने वाला हूं क्योंकि अगर मैं इस बार भी हार गया ना भाई मैं लिटरली बहुत ही ज़्यादा फरस्ट्रेट हो चुका हूं अब ओके यहां पर यह तो अब के मुझे लगता है यहां पर ओ भई लिटरली में बोलते बोलते आज बिल्कुली ठक गया हूं क्योंकि मैंने प्रीवेस मतला में एक वीडियो बना रहा था उस उसमें मैं हार गया तो भई उसमें मैंने लग भग गाईस मैंने उसमें अठ्रा मिनट तक मतलब सिर्फ बके जा रहा था लेकिन उसमें मैं हार ही गया और मैं इतना बार हार रहा हूं क्योंकि मैंने पहले मैंच में ही मतलब पहले वीडियो में ही ओल्मोश हार ही मान लिया था आपने नहीं देका है तो प्लीज जाए उसे पहले चेक आउट कीजिए और ए एक्स सबसे ज्यादा ओपी है थोड़ा से यहां पर रेश्ट हो किया है यहां पर सबसे मतलब आपको हराने का मेन फैक्टर टाइम ही है क्योंकि टाइम आपके साथ नहीं रहता है तो इसलिए मैं फिर से सुरू किया था ना पहले से आपका अगर टाइम खत्म हो गया तो आप को फिट से सुरू करना पड़ेगा और मैंने किया भी और लेकिन मैं इस बार ज्यादा टाइम खोटी ना करते हुए आगे बढ़ा और इसलिए मेरे पास अभी 20 मिनट बाचे हुए हैं और एक एक को बुलाते हैं अपने पास भाई एक्स को हाथ में पकड़ने पर भाई बहुत ही मज़ा आ जाता है और उसका डियूरेबिलिटी भी में भी सबसे ज्यादा ही है इस बार में थोड़ा मतलब संबल के खेल रहा हूं वह भाई वहां पर इतने सारे लोग गाइस लिट हो चुका हूं और एक बात यहां पर अगर आप सोच रहे हों कि नॉर्मली खेल के जीच जाओगे तो भाई वह पॉसिबल नहीं है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि आपर नॉर्मली सिर्फ अपने फिश्ट वाइट करके जीच जाओगे तो भाई यह बहुत ज़्यादा मु हार गया ना गाइस भाई मैं लिटरली बहुत ही ज़्यादा मतलब हुझे घुसा आ जाएगा क्योंकि मैं फिश्ट वाइट करते करते वह बोर हो चुका हूं और भाई मैं इसे उठा क्यों नहीं पा रहा हूं ओके लेकिन गाइस जो जो लोग सोच रहें कि भाई ग्राफि इसे कितना ही ज्यादा एक्सपेक्ट करते हैं भाई मैं सोच कर रहान हो जाता हूं पर एक गेम का लिमिट होता है एक दिन में वह इतना को ज्यादा नहीं कर सकता कि सो मैं सोच भी रहा था कि इसका एक कंपैरिजन कीप करते हैं लगता है आज मुझे एलेसी के उस पार जाना होगा है हमने याप पर ओ भी ओके अरे ये क्या हुआ ओके सो गाईस मुझे ने लगता कि इस बार भी हम जीतने वाले हैं ओ भाई मैं हार जाओंगा मैं लिटरली बोर हो चुका हूँ बोर इसे खेल के बोर नहीं हुआ हूँ सिर्फ इसे मतलब फीच्ट पाइट करकर के मैं बोर हो चुका हूँ ओ भाई ये गया और पीछे यहां पर और एक दिक्कत होता है आपको पीछे आने में एक दिक्कत होता है इसको भी में भी ठीक कर देंगे क्योंकि मुझे इनकोर के उपर पूरा ही वरुसा है और यहां पर चार और लोग और मुझे लगता है कि इस बार में बरने वाला हूँ यहां पर सारोकों में एक ही साथ पेल दूगा गाइस क्योंकि मैं सच में मुझे इतना ज्यादा घुसा आ रहा है और एक बात आप ध्यान रखना यहां पर खेलते हुए आप अपने मुवमेंट जॉश्टी का भी भरपूर तरीके से यूज करना अगर आप ने इसा नहीं किय तो भाई मुझे ने लगता कि आप यहां पर जीत पागे कि अगर आप एक जगे पर रुख जाओगे तो उनको मारने का मतलब टाइम मिली जाएगा और आपको चाहें तो यहां पर एक भी बंदा भी मतलब आराम से पहल सकता है और यह तो गया इसे मारने के बाद में वेप क्यारेक्टर को स्मूदली हम मतलब स्मूदली हम इसे मतलब कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं ओके कोई नहीं अब भी यह गेम आए हुए सिर्फ एक ही दिन हुआ है और भाई मुझे लगता है यह गेम फाड़ देगा जो लोग यह सोचने कि भाई यह गेम बिल्कुली खराब तो भाई आप मेरे कल वीडियो का इंतरजार करो मतलब कल के वीडियो का कि मैं एक कंपरीजन वीडियो के बारे में सोच रहा हूं भाई इसका स्टोरी मोड मुझे लिटरली पसंद आया गाइस क्योंकि वह मर गया ओके वह हमारा इंतजार ओ भाई साब वह वह चला क्यों गया भाई लच के पास वेपन से तो मैं भी वेपन यूज़ करने वाला हूं क्योंकि वही वेपन को आप हमेसा सेब हो पूरी तरीके से ओके लेकर अभी तक मेरा एक मतलब लाइब ड्रेन नहीं हुआ तो यह अच्छा है अभी के लिए फिलाल सो आपको यहां पर अपना दिमाग भी लगाना पड़ेगा आप सिर्फ यहां पर कामबैट करके या फिर नॉर्मली सिर्फ फिस्ट फाइट करके ज एक मतलब अच्छी चीज अभी तक कि मेरा अभी तक लाइफ गया नहीं है जो बहुत ज्यादा अच्छा है और हमारे पास तेरा मिनट बाचे है ओ भाई यह मर क्यों नहीं रहे हैं भे फिस्ट फाइट असल में इसलिए मैं अन्नोंग लगता है क्योंकि एक मिल क्यों नहीं सब्जेक्टिव हमारा वहां पर है ओके गाइज हम हमारे चेकपॉइंट तक पहुंच गए हमारे तीसरे चेकपॉइंट की तरफ और यहां पर में फिर से सेव करने वाला हूं अपने वेपन्स को क्योंकि नॉर्मल प्लेयर्स के ओ भाई एक गया यह सबसे कमजोर है ओ भाई वो तीनों वेश्ट वाले आदमी आ रहे हैं सो हमारे चीनी भाईयों इससे पता यह चलता है कि भाई हमारे एक हिंदुस्तानी उनके लिए काफी है मुझे लग रहा है गाईज मैं हारने वाला हूं यहां भाई इतने लोगों को मैं अक्यला केस सब्वाल हूं भाई आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा आप एक जगे पर बिल्कुल भी मत अटकिए क्योंकि अगर आप अटक गए तो भाई हारना तो आपका तेह ही है ओके गाईज सो आज लिटरली मैं जीत के ही जाऊंगा घर और आज का वीडियो खत्मी नहीं होगा जब तक मैं इन्हें हराना दूँ गाईज लिटरली मैं बहुत ही ज्यादा मतलब यहां पर मुझे घुसा आ रहा है और यहां पर मैं जब तक नहीं जीत जाता ना तो भाई मैं लिटरली इस गेम को मतलब जीत कर ही छोड़ूंगा आज का यह वीडियो और अगर हार गया तो भाई गेम को भाई बिल्कुली छोड़ दूँगा मतलब पॉजी अनिस्टल करने वाला हूं में अगर हार गया गाइस नहीं गाइस मसा कर रहा हम एसा कुछ भी नहीं करूंगा भाई पॉजी नहीं भाई नहीं यह मत सोच लेना कि अगर मैं हार गया मतलब अनिस्टल कर दूंगा अब नहीं मजा कर रहा हूं सभी मजा को सीरियसली क्यों ले जाते हो ओके वहां पर भी कुछ लोगे ओके एक और दूसरा ओके मिल गया ओके गाइस में यहां पर फिर से हमें फाइटिंग करना पड़ेगा इतना फाइट तो मैंने अपने अगर कोई और एक बंदा कहीं पर भी छुपा हुआ होगा ना भाई में मरने वाला हूं लिट्रिली जल्दी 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 गया था क्योंकि मैं इससे आगे बढ़ी नहीं पाया क्योंकि मैं जानी नहीं पाया कि रस्ता ही कहां पारे लेकिन अभी मैं जानता हूं अगर आप यहां पर फश्च चुके हैं तो मैं बताता हूं भाई मैं खूदी कंफ्यूज हो चुका ओके सो गाइस यहां पर रस्ता क सब्सक्राइब कंफ्यूज हो जाएंगे ओके गाइज फिर से इतने सारे लोगों को ओ भाई हमारे कमांडर के यह साब से हम हमारे दोस्तों के करीब हैं तो अभी सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड बचें गाइज और ओ भाई ओके इनका अटैक भी बहुत ही ज्यादा डेडली है गा यह लोग इतने ज्यादा पारफुल नहीं है जो बेश बाले आते ना वह बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और ओके भी मुठा क्यों को के उठा दिया में तो यहां पर नहीं कुछ भी नहीं है ओके सो गाइज हम उनके एरिया में एंटर हो चुके हैं ओ भाई ओ भाई गा खेलने वाला हूं और यह मत सोच लेना कि अगर मैं यह गेम हार गया तो मैं फिट से नहीं खेलूँगा जरूर खेलने वाला हूं और ट्राय करें गाइज यह मैं इसा तो नहीं है कि इसे कोई मतलब कंप्लीट ही ना कर सके हम इने वीडियो देखे हैं कि अभी तक इसे कोई कि अच्छे से कंप्लीट नहीं किया है मैंने जितना देखा है सो इसका मतलब यह नहीं है कि हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे अगर मैं इस बार भी हार गया ना तो मैं फिर से खऴने वाला हूं और डेफिनेटली यह वीडियो आज का नहीं रुकने वाला है जितना नहीं यह वेश्ट वाले को ज्यादा ही ताकद वरे सो उनको छोड़के आपको इनको मारना चाहिए यह तो कंफरम मरेगा मुझे लगते हैं कि हमसे भी ज्यादा थाक्तवर है वाई पीछे से और एक आ गया वाँ विवेश्च वाला यह desert तो पीछे पीछे ओके उठा लिया अभी मारूंगा सालित तेरे को आपको भी ऐसा ओ भाई ओ भाई साब ओ भाई पीट से हमें वापस से वहीं चेक पॉइंट पर छोड़ दिया जाएगा ओके गाईज ओके ओके यह कुछ ज्यादा हैं अभी सर चड़के बोल रहे हैं तो गाईज मुझे नहीं लगता की नहीं गाईज नहीं हम इनको मार के ही जाएंगे आजा आगया ओके तो गाईज मैं आज का लिवल खत्मी करने वाला हूं आप नहीं जानते तो भाई मैं सभी को मारने बाला हूं यहां पर और इनको इतना पूरा मारूंगा ओके हमारा लोड आउट फूल है ओ भाई मैं नहीं जानता था कि हमारे पास अभी हमारे वेपन्स बचे होंगे तो गाईज लिटरली गाईज अभी यह लेबल खत्म होगा या फिर या फिर हम फिर से खेलेंगे गाईज यहीं हमारे पास एक ही रस्ता बाचा है तो गाईज अगर हमने यह लेबल कंप्लीट कर दिया ना तो भाई में पहले बार यह होगा कि मैं अप मतलब देख पाऊंगा क्यूंकि मुझे लेबल को कंप्लीट कर पाऊंगा ओके हो गया सो एक्स का सबसे ओपी है मुझे एक्स सबसे ज़्यादा दंदार लगता है ओके आज आजाओ वेसे भी मैं एक्स के साथ तो किसी को भी फेल सकता हूं आराम से ओके एक्स का डियूरेबिलीट भी सब ओ भाई और लोग ओके गाईज हमारे पास अभी मैं बोलते बोलते भी ठक गाया हूँ ओके गाईज तो अभी बोलने का स्पीड भी हमारा थोड़ा कम हो जाएगा ओके यह मरा अभी मर साले ओके मर गया वो हमारे लिए इंतजार कर रहा था कब हम उसे मारेंगे और वो मरेगा भई मर ओके मर गया ओके गाईज अभी वेपन्स ओके एक यह वेपन है क्या वेपन ओके गाईज मैं ठक गया हूँ बोलते बोलते भी और खेलते खेलते भी फिर से वहीं पर कि यहां पर जल्दी से खत्म करेंगे यह मैंच को हम जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सके उतना ही जल्दी खत्म करने वाले और एक गया दूसरा यहां पर एक ओ भई यहां पर मैं बोलने ही वाला था कि मेरा अभी तक लाइप गया ही नहीं भई ओ भई यहां पर मैं पीस रहा हूं इनके बीच में ओ भई यहां पर ओ भई रुख जाओ मैं फिर से नहीं खेलना चाता है ओ भई और लोग मताओ उसको मार के चलते हैं गाइस मुझे नहीं लेगते कि हमारा लाइप बचने वाला है और हमारे लाइप को फिर से मतलब रिजेनरेट करके आएंगे गाईज तो चलते हैं यहीं हमारे पास एक ही रस्ता है गाईज क्योंकि मैं आगे नहीं बढ़ना चाहता जितना भी आगे जाओंगा अच्छे से जाओंगा और टाइम टाइम को भी हमें सेब करना पड़ेगा गाईज सबसे मेन फैक्टर तो वही है ओके हो गया है हो गया है ओके चलते हैं अभी हमारे पास सिर्फ और सिर्फ नौ मिनिट बचे हुए हैं और हमें और एक चिक पॉइंट भी नौ मिनिट में खत्म करना है अगर आप मुझे अभी देख रहे हैं मतलब अगर आप मुझे सच में देखेंगे अभी में लिटरली खड़ा हो चुका हूँ अभी इनको बहुत ही बुरा मारूंगा अभी अभी आज़ाओ एक साथ सारे आओ डर्ने का कोई फाइदा नहीं अभी अभी सबको एक साथ मारूंगा जीतने भी आओगे सबही को मारूंगा में वो भी एक-एक करके तो भाइए उके मर सलम मर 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 नहीं रहा है कोई नहीं आखरी तक मारेंगे सभी को मारेंगे में मरूंगा तो यह सा मारूंगा भई याद रखने वाले हो तुम सभी उके गाईज…. यूटूब में मैंने जितने वीडियोस देखे हैं जबही ने अभी तक मुझे नहीं लगता कि किसने कंप्लेट किया है लेकिन जबही ने अभी तक पूरी तरीके से कंप्लेट करने तक भी मतलब हार मांन गए थे सो इस बार तो मैं बिल्कुल भी नहीं हार नहीं मानने वाला हूँ क्योंकि डेफिनेटली गाइस ये वीडियो अगर दो घंटे का भी हो जाए ना तो तब तक भी मैं खेलता ही रहूँगा जब तक ये मिशन कंप्लीट ना हो जाए गाइस ओके इस बार हम चीत गए इस जगे पर और हमारा एक भी लाइफ गया नहीं अभी तक बहुत मर साले मर ओके मर गया सो अभी हमें वेपन ओके गाइस आगे बढ़ते हैं अभी ओके सो हमारे पंजाबी कमांडर के हिसाब से तो हम करीब हैं को एक गया ओके गाइस में लिटरली मजा रहा है अभी मैं समझ गया क्यों फीश्ट पाइट या करवा रहे हैं क्योंकि अभी फीश्ट पाइट करते करते मुझे अभी फीश्ट पाइट से ज्यादा कुछ तकलिफ हो नहीं रहा है गाइस क्योंकि मजा आ रहा है अभी मुझे दीरे एक एक आएंगे तो इनको सवाल मतलब समवालना इजी है लेकिन अगर एक साथ चार पांच या फीश्ट आ जाए तो भाई बहुत ज्यादा तकलिफ हो जाता है तभी हमारे पास सिर्फ अभी छे मिनट बचे हुए हैं और और एक चेक पॉइंट के तरफ मतलब हम खेल रहे है वह उपर रहे के उके गाइज वह वह वेपन के साथ खड़ा है आगया आजा बेटा आजा आजा नीचे आजा तो अकेला वह उसके साथ तीन चार लोग और आ गए वह कोई नहीं है अगर हम डरेंगे तो गाइज डेफिनेटली मारने वाले और एक बात क्याद रखना एक पर रुखने की कोसिस करोगे तो ओ भाई ओके वो एक खिट मारके रुख गया गाइज मेरा अब भी मतलब हाटविट बढ़ चुका है ओके एक्स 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 ओ भाई एक्स यहां पर उट क्यों नहीं रहा है भाई ओके तो एक्स हम बाद में उठा लेंगे इसको ही मारते हैं और अपने अटाइक जॉश्टिक को दोनों को अच्छे से इस्तिमाल करो ओके ओके यह तो गया कंफॉर्म कंफॉर्म मरेगा तू कि मर गया ओके यहां पर और एक है कि कैस आगे बढ़ते हैं अभी तक मैं मतलों और लोग भाई यह कितने देरी तक चलने वाला है गाइस अभी में भी बहुत टाइम हो चुका होगा वीडियो वनाते हुए और मैं बोलते हैं ओके में ओके यह मरा अगर आपके एक्स ट्रॉंग है तो आपके जीतने के चांसेस भी ज्यादा रहेंगे ओ भाई और लोग ओके यह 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 ले यह ले और यह अहुए और एकटक मेरे ऊपर पढ़े गा तो भाई जांगा गाइस ओभाई ग्आई मैं मरने वाला हूं मैं मरने वाला हूँ और मरने वाला हूँ प्लीज भाई मेरे को छोड़ दे मेरे भाई मेरे भाई प्लीज छोड़ दे मुझे मरने वाला हूँ और यहां पर मरने ओ भाई भाई जल्दी जल्दी वहां पर मतलब हमारा फायर क्या मुझे जल्दी से यहां पर नहीं है यहां पर कोई firecam नहीं है गाइस हमें भागना पड़ेगा हमें नीचे से firecam से life हमारा ओके बहुत चार मिनिट बच आए तो बचने दो भाई में कुछ भी नहीं कर सकता इतने आगे आके मैं हारना नहीं चाहता तो मैं definitely है कि भाई time खत्मी क्यों नहीं हो जाए मैं भाई अपने life को increase करवा कर यहांँगा इतना आगे आके हार मानने का कोई सवाल ही नहीं उड़ता ओके गाई जवर एक बाई डिस्कोर्ड पे जॉइन हो जाए कि डिस्कोर्ड में मज़ा आने वाला है आपको और हमारे चनल पर नहीं आए तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ओके मैं बोलते बोलते और खेलते खेलते ठक चुका हूँ और अभई रास्ता हाँ यहाई था ओभई लैग ओभई इतना डेडली लैग अभी सिर्फ दो मिनट बच्चा है गाईज और अभी तक हमारा आखरी वाला चेकपॉंट खत्मी नहीं हुआ है अभी और वी लोग आने वाले हैं मेभी यहाँ पर आगे केसे जाएं यहाँ पर से आगे कौन सा रास्ता था ओभई अचानक आ गया यह एक लोग केसे बच गया था भई ओभाई यह मेभी उनका बॉस होगा ओभाई साब फाइनेली स्क्रीन सोट तो बनता है गाईज डेफिनेटली तो मैं इसको ओभाई यह इतना ज्यादा ओभाई ओभाई यह मर क्यों नहीं रहा है ओभाई साब यह इतना ज्यादा कमबग था ओके यह में भी ओभाई साब फाइनली गाईज फाइनली फाइनली वी डिडिट गाईज बहुत ज्यादा मज़ा आ गया सौरी मैं वीडियो के वीच में कभी भी स्क्रिन सौर्ट नहीं लेता लेके न भाई लिटरली गाईज यह बिल्कुल ही पेसा वसूल हो गाईज पेसा वसूल अगर आप फीस्ट पाइट करके बोर हो चुके हो गाईज यह आपके लिए नहीं है अगर आप एक स्टोरी देखना चाहते हो भाई लिटरली गाईज मैं यहाँ पर इतने सारे गूस्बम्स आ रहे हो भाई अगर आप ओभाई साम अगर आप अभी तक बने हुए हो देन मैं आपको सल्यूट करता हूं गाईज ओके ओभाई ओके गाईज फाइनली हमने मिसन कंप्लीट कर दिया ओभाई ओके यह हमारा सिल्वर कॉइन मिला हमें ओके गाईज क्या बोलू आपको मज़ा आगया गाईज मज़ा आगया मुझे ओके अभी मैं यहां पर बंद करता हूं में भी हमें दूसरे मिसन पर अभी जाना ओके ओके पाल चले आयम ओके गाईज आज के लिए इतना ही मज़ा आगया गाईज दूसरे मिसन के लिए तयार रहे है मैं मिलता हूं बाई बाई गाईज